आज से 5 साल पहले का बहुत छोटा सा फिगर लीजेगा आज से 5 साल पहले कितने सारे फॉर्णर्स को या बाहर की यूट्यूबर्स को या सो कॉल्ड चैनल्स को रिविवर्स को इंडियन फिल्म का रिविव करते हुए देखते थे मतलब रिविव तो छोड़िये छोड़िये ट्रेलर का रियाक्शन तक भी नहीं था मतलब वो कॉंसेप्ट ही नहीं था और अब देख रहा हूं मैं पिछले कुछ एक या दो साल से हर फॉर्णर्स जो भी मतलब बाहर का हो किसी भी देश का हो इससे फरक नहीं पड़ता वो किस देश का है कोई भी अगर फॉर्णर है वो इंडियन फिल्म का ट्रेलर रिव्यू या रियाक्ट कर दे इंस्टेंट व्यूज आ जाते हैं यह हो चुकी है पावर अब इंडियन सिनेमा की कि गलोबल लेवल पे ऐसा दबदबा है कि सब को पता है कि इंडियन सिनेमा इस हेर टू स्टे नौ तो जैसा कि पता ही होगा आपको इंडिपेंडेंस डे अपने आजादी का दिन पास आई रहा है और बहुत जादा जोश है इस साल मतलब मैं इस साल एक अलग किसम का एक कैतना उत्साह में देख रहा हूँ हमारे भारतियों के अंदर की आजादी का अमरित महुतसफ तो इस आजादी का अमरित महुतसफ में कई सारे ऐसे हमारे देश के कोने कोने में इवेंट्स हो रहे हैं पेंटिंग कॉमपेटिशन, सिंगिंग, डान्स, अलग-लग किसम का तो मैंने सूचा यार क्यों ना एक ऐसी उसके बारे में इंडेस्ट्री के बारे में बात करें जो मुझ किसम से कनेक्टेड हैं फिल्मेकिंग के बारे में, इंडेन सिनेमा के बारे में? सोचे, इंडेन सिनेमा में सबसे पहली फिल्म और अब तक कितना कुछ डेवलफ हो चुका है? मतलब पहले मुझे आज भी याद है कि एक जमाना हुआ करता था जहां पे हमारी फिल्म को या चाहे वो हमारी Bollywood की हो या कोई हमारे South Region की हमारी कोई फिल्म हो, कोई भी हो, हमेशा मजाक उड़ाया जाता था कि यह अचानक से गाना कहां से चला आता है, या हमें कोई Music, Trumpet, Trumpet और यह सब तो सुनने में नहीं आ रहा है, तो यह अचानक से गाना कहां से बज़ गया, और आ से कहां हम लोग आगा हैं, इंडियन सिनिमा को इतने साल हो चुके हैं, इतना Independence में भी कही न कहीं देखा जाए तो देश भक्ती और पेटरोटिजम की कई सारी फिल्मों का स्टेटस और डायलॉग्स, पूरे मतलब समझ लिजे, YouTube पे या Instagram पे फैला हुआ रहता है, और कहीं कहीं न कहीं मुझे ये लगता है कि शायद हमारा जो एक ओवरॉल इंडियन सिनिमा का जो कहीं न कहीं development होता था, चाहे वो script ले लिजे, acting ले लिजे, direction ले लिजे, हर field में, मतलब हर शेत्र में, हर category में हम लोग की इंडियन सिनिमा कहां से कहां तक आ गई, या हमारे इंडिय के साब से उस टाइम पे कितना अच्छा था, और आज कल की जो फिल्मे हैं, ट्रिपल आर देख लिजे, बहु बली देख लिजे, पुश्पा, बलकि मैं तो शौक्ट देखके रह गया था, कि पुश्पा के अंदर कितना ज़ादा visual effects का काम हुआ है, unbelievable, और जिस तरीके से हम इनुश, ग्रे मैन में है, पता नहीं, आप लोगों मैं से कितने ने देखी, बट मैंने ज़रूर देखी है, और उनका रोल तो वैसे बहुत छोटा है, लेकिन बहुत सटीक है, मतलब समझ जीजे, इंडियन और ओडियंस को पाने के लिए सिर्व यह काम किया गया था, मैं अपने ही लेवल पे, मतलब एक छोटे से लेवल पे, समझ जीजे, इंडिपेंडेंट फिल्मेकिंग के अगर बात करें, तो मैं पिछले दस सालों में, या पांच सालों में, दस साल तो बहुत जादा हो गया, लेकिन हाँ फाइव यह का अगर हम लोग लें, तो आप कही न इन सब को लेके अब इंडियन कितना जादा उपर आ गए हैं, इतना उपर आ गए हैं कि बड़ी बड़ी कैमरा कंपनीज जो कैमरा प्रेड्यूस करती हैं, वो तक स्पॉंसर्शिप दे रही हैं इंडियन फोटोग्रफर्स, फिल्मेकर्स और अलग-अलग कॉंटेंट क्रि नाएक तो कहीं न कहीं जरूर फिल्म है, भले चाहे वो उसका उतना जादा नाम ना हुआ हो, बट है जरूर, और अब और आने वाला जो समय है, उसमें हमारे जो फिल्मेकर्स हैं, जो अच्छे खासे मलब पोजीशन पर हैं, वो अलग-लग किसम की कहानिया, कॉंसेप्स को एक्स्प्लोर कर रहे हैं, अब डेफिनेटली इस वक्ट जो है, कहीं न कहीं मैं यह जरूर यहां पर यह भी कहना चाहूंगा, कि हमारे सदर्न रीजन की फिल्म्स कितना अच्छा काम कर रही हैं, पूरे देश में ही नाम कर रही हैं, और सिर्फ अपने देश में नहीं, बल तो आप भी अपने डीपी पे तिरंगा ज़रूर लगाएं, बिकॉज यह हम लोग से भी बढ़ कर हैं, सो थैंक्यू सो मज मुझे आज सुनने के लिए, मैं मिलता हूँ आप से अब अगली वीडियो में, तब तन क्या ख्याल लोके हैं